सद्कुरू मैं आपको ये कैसे बताऊं कि ओ आप तो बोलती हैं मुझे लगा आप एक मौनी है क्या आप क्या आप इसे बहुत जादा मुश्किल नहीं बना रहे हैं खुद 30,000 किलोमेटर का सफर घर के इसमें जोकिम तो है मैं सबसे खराब मौसम से गुजर रहा हूँ मैं यूरोपीय सर्दियों में हूँ और एक यूद भी है सौ दिनों तक हाई और बाई कहने के बजाए मिट्टी बचाओ कहते हैं न क्योंकि अगर हमने अभी ऐसा नहीं किया तो हम इस सुंदर जीवन को बाई बाई कह रहे होंगे वान हंडर देस वान हंडर बूम नमस्कारम सबसे पहले सब्गुरू वो आप तो बोलती हैं मुझे लगा आप मौनी हैं आज यहां खड़े होकर आपके साथ यह बातचीत करके मैं वाकई सम्मानित महसूस कर रही हूँ सबसे पहले इस पहल के लिए मेरी तरफ से धेर सारी शिपकामनाय और बधाई यह एक बहुत बड़ी जिम्मदारी है जिसे आपने उठाया है मैं एक छोटे शहर से आती हूँ और कई सारी अनाज, दाल, चावल, सबजी वे गाउं से आते हैं और अब उनकी क्वालिटी काफी खराब हो गई है इसलिए मैं आपसे पूछना चाहती हूँ इस बातचीत की शुरुवात मैं आपसे यह पूछ कर करना चाहती हूँ किसान समुधाय के लिए ये अभियान कितना मात्व पूणन है जो कुछ न कुछ खाता हो पर लगता है कि कुछ लोग हैं जो दावा करते हैं कि कुछ योगी होते हैं जो केवल धूप खाते हैं कोई खाना नहीं खाते वो सुरक्षित हैं बाकी सब के लिए ये सूपर महत्वपून है क्योंकि दुनिया का हर जिम्हेदार व्यग्यानी के सोर इशारा कर रहा है कि 2045 तक हम 40 प्रतीशत कम भोजन का उत्पादन कर रहे होंगे और हमारी आबादी 9 अरब से जादा होगे वो एक विनाशकारी दुनिया होगी वो ऐसी दुनिया नहीं होगी जिसमें आप रहना चाहेंगी ना तो ऐसी दुनिया होगी जहां आप अपने बच्चों को छोड़कर जाना तो क्या ये किसानों के लिए महत्वपून है बिलकुल है अभी भारत में आपने हर तरफ किसानों की आत्मत्याओं के बारे में सुना है तीन लाग से जादा किसान आत्मत्या कर चुके हैं 2000 से अब तक और कितने मर जाने चाहिए हम इस मुद्दे को नजर अंदाज कैसे कर स अभी भी नहीं बिलकुल नहीं है ना इसलिए हमें इस पर ध्यान देना होगा आत्मत्या इसलिए होती है क्योंकि खराब मिट्टी पर खेती करके दिल तूट जाता है अमेरिका में 50 प्रतिशत किसानों ने पिछले 12 वर्षों में एक भी डॉलर नहीं कमाया है दुनिया के स सबसे अमीर देश अमेरिका में अगर हम हर पेशे में होने वाली आत्मत्याओं की संख्या देखें तो सबसे जादा आत्मत्याइक किसान कर रहे हैं तो अभी यही हालत है क्या इससे किसान को कोई फर्क पड़ता है बिलकुल आप उन कुछ खेतों का दौरा करें जिने हमने फिर से जीवित किया है और देखें कि वहां किसान कितने खोश है उनका जीवन कैसा है सिर्फ आर्थिक मामले में ही नहीं बस उस जमीन पर होने का आनन देखिए जो समरित और उर्जा से भरपूर है तो सबकुरू आपने ये पहल की है लेकिन माफ कीजेगा मैं आपसे ये पूछ रही हूँ आप तो आप है लेकिन पर क्या आप इससे जादा मुश्किल नहीं बना रहे हैं 30,000 किलोमेटर की 26 देशों की यात्रा खुद करके देखिए अगर तीन लाग किसान आत्मत्या कर लेते हैं और फिर भी एक देश और समाच चैन की नीन सो पाता है तो लोगों को जगाने के लिए कुछ तब करना ज़रूरी है है ना तो जीवन के इस पड़ाव पर आपको क्या लगता है कि मैं 35-25 का हूँ मैं 65 का हूँ ठीक है तो जीवन के इस पड़ाव पर मैं दुनिया में ऐसे मुकाम पर हूँ कि मैं बहुत आराम से जी सकता हूँ मैं जहां भी जाओं, लोग मेरा ख्याल रखते हैं मैं जानती हूँ, इसलिए मैंने कहा कि आप तो आप हैं तो मुझे वाकई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मुझे इस दुनिया में किसी को कुछ साबित करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं वही हूँ, जो मैं हूँ, और कहीं भी, दुनिया के किसी भी कोने में मैं जाओ, लोग मेरी देखभाल करते हैं, वे मुझे अच्छे से रखते हैं, चाहे मेरे पास कुछ भी ना हो, लोग फिर भी मेरा ख्याल रखेंगे, लेकिन अभी एक पीड़ी के रूप में अगर हमने ऐसा नहीं किया, तो हमें इसका गंभीर पच्टावा होगा, क्योंकि बायो डाइवर्सिटी का इतना नुकसान हो रहा है, कि अगर आप इसे और 30 से 40 साल तक ऐसे ही होने देंगे, तो इसे ठीक करने में 500 से 200 साल लग जाएंगे, पर अगर हम अभी कुछ करते हैं तो 10 से 15 या धिक्तम 20 वर्षों में हम एक महत्वपून बदलाव ला सकते हैं, ये एक कमिटमेंट है, ये एक जिम्मेदारी है, और ये हमारी पीड़ी का सौभाग्य भी है, क्योंकि हम समय के उस मोड पर हैं जहां बदलाव ला सकते हैं, मुझे लगता है कि हमें बदलाव चाहिए, अच्छा, क्या इसमें जोखिम है, हाँ बिलकुल है, मैं सबसे खराब मौसम से गुजर रहा हूँ, मैं यूरोपिय सर्दियों में हूँ, और एक युद भी है, अरब की गर्मी, तापमान लगबग 38-40 डिग्री है, यूरोप में कई जगों पर तापमान शूने स नीचे है, और जब मैं भारत में प्रवेश करूँगा, तब मौनसुन चरम पर होगा, तो रास्ते में मुश्किले हैं, पर आप इसे हम सभी के लिए, पूरी मानव जाती के लिए कर रहे हैं, इसलिए धन्यवाद, क्योंकि मैं एक इनसान हूँ, क्या किया जाए, अगर मैं किसी अलग प्रजाती होता तो ना करता, समझ गई, सद्गुरु जब हम मिट्टी बचाओ की बात कर रहे हैं, तो साथ ही पलायन, भूख, गरीबी की भी बात हो रही है, मैं बस एक और दृष्टी कोन पाना चाहती हूँ, कि आध्यात्मिक सादक के लिए ये कितना महतुप तो आत्मा को पूरी तरह से उल्लासित होना है, शरीर को पूर्ण उल्लास में होना होगा, मन को पूर्ण उल्लास में होना होगा और उर्जा जरूरी है, ये महाल होने पर ही आत्मा उडान भरेगी, वरना नहीं और किसी भी व्याग्यानिक से पूछिए, आज विज्ञान बहुत विख्सित है, लेकिन आपको उस तरह के टुकड़े टुकड़े विज्ञान की जरूरत नहीं है, अगर आप देखें कि आप अच्छी तरह से पोशित हैं, अच्छी तरह से पोशित यानि सभी पोशक और केवल जब आप अपने सभाव से ही अच्छा महसूस करते हैं, किसी चीज की वज़े से नहीं, तब आप ये देखना चाहेंगे कि इसके परे क्या है, उतावले लोग परे की चीज़ें नहीं डूंडेंगे, वो केवल अपने आज की समस्या को सोलजाने का प्रयास करेंगे अगर आपके जीवन में कोई समस्या नहीं है, यानि आप ठीक हैं, आप यहां बैठे बैठे ही आनंदित हैं, तब ही आप देखेंगे कि परे क्या है, लोग उल्टा सोचते हैं, अभी लोग सोचते हैं कि लोग जो परिशानी, दर्द, किसी तरह के दुख में हैं, वो मंद कि सारी प्रार्थनाएं, दुर्भागे से, उनमें से 90 प्रतीशत इस तरह हैं, मेरे भगवान मुझे ये दो, मुझे वो दो, मुझे बचाओ, मेरी रक्षा करो, यानि वो जीवन चलाने में बाहरी मदद चाहते हैं, अध्यात में जीवन चलाने के लिए बाहरी मदद नही है, अध्यात में जीवन चलाने की जरूतों से आगे बढ़ जाने के बारे में हैं, बिल्कुल सच, बस मेरा एक आखरी सवाल है, हम आपकी सारता कैसे कर सकते हैं, कोई भी जिसके पास सोशिल मीडिया पर फॉलोविंग या डिजिटल उपस्तती है, हम सभी मिलकर कैसे मदद कर सकते हैं, या योगदान कर सकते हैं, देखे हर इंसान मदद कर सकता है, क्योंकि हम लोकतांत्रिक राष्ट्रों में रह रहे हैं, यानि कि एक लोकतांत्रिक राष्ट्रों में सिर्फ एक ही चीज जरूरी होती है, लोगों की संख्या, हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया 21 मार्च से लेकर 100 दिन तक मिठी के बारे में कुछ कहे बस मिठी की बात करें। नावी मुद्दा नहीं बनाएंगे, और इससे बहुत बड़ा फर्क भी पढ़ेगा, क्योंकि नीती बनाने में बदलाव तब ही होगा, जब लोग वैसी मनशा दिखाएंगे, तो अभी यही सब कुछ है, यह पूरा अभियान, दुनिया से विभिन राष्ट्रों के नागरि यह सच है, यह एक क्रूर काम है, यह बहुत ही क्रूर काम है, लेकिन हम ऐसा कर रहे हैं, तो अभी आप आनंद में अंजान हैं, पर इसका मतलब यह नहीं कि ऐसा नहीं हो रहा है, तो अभी करना यह है, आप जो चाहें करें, आप चाहें जो करें, पर हर कोई इन 100 दिनों के कम से कम 10 मिनट 21 मार्ट से लेकर 100 दिन तक कम से कम 10 मिनट इस संदेश को फैलाने के लिए खर्च करें बस सड़क पर किसी से मिलें और इस बारे में कुछ कहें यह गंबीर मुद्दा है हर दिन किसी नए इनसान से मिलें और उन्हें बताएं कृपया यह जरूरी है और 100 दिनों तक हाई बाई करने के बजाए मिट्टी बचाओ कहते हैं क्योंकि अगर हमने अभी ऐसा नहीं किया तो हम इस सुन्दर जीवन को ही बाई बाई कर देंगे जीवन के अच्छाई हमसे दूर चली जाएगी सब्कुरू मैं इस मुद्दे पर पूरी तर आपके साथ हूँ और इस अभियान और पहल को उठाने के लिए आपका बहुत बहुत दूर यह मेरा अभियान नहीं है यह हमारी धर्ती है तो दोस्तों आपने उन्हें सुना और हम सभी को एक जुट होना होगा मिट्टी को ठीक है धन्यवाद आपका बहुत बहुत धन्यवाद